इंडियन स्पोर्ट्स की जितनी मुश्किल चीजें सुधरती हैं, उससे कहीं अधिक जस की तस बनी रहती हैं। यौन उत्पीड़न, ट्रांसपेरेंसी और शक्तिशाली एडमिनिस्ट्रेटर का अहंकार सैकड़ों एथलीट्स के करियर को धीरे-धीरे निगल रहा है। इसका ताजा उदाहरण भारतीय पहलवानों और बृजभूषण के बीच चल रही लड़ाई है। पहलवान एक महीने से यौन शोषण के आरोपी बृजभूषण के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर बैठे रहे, लेकिन एफआईआर के अलावा अभी तक डब्ल्यूएफआई चीफ के खिलाफ कोई सख्त कदम पुलिस ने नहीं उठाया है। जबकि इस लड़ाई में कॉमनवेल्थ और एशियाई खेलों की स्वर्ण पदक विजेता Vinesh Phogat, ओलंपिक पदक विजेता Sakshi Malik और बजरंग पूनिया जैसे हाई प्रोफाइल चेहरे हैं। लेकिन कल जिस तरह से भारतीय खेल के इन हस्तियों के साथ व्यवहार हुआ वो निंदनीय तो है ही, साथ ही उस पर हमें विचार भी करना चाहिए कि आखिर क्या खेलों में यौन शोषण नहीं होता या फिर अथॉरिटीज ने अपनी आंखें बंद कर ली हैं। भारत में महिला एथलीट्स का यौन उत्पीड़न बड़े पैमाने पर हो रहा है। युवा लड़कियां अक्सर कैंप और टूर्नामेंट्स में घर से दूर कई दिन बिताती हैं। कभी-कभी ही उनके साथ महिला कोचेज होती हैं, लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि कई महिला कोचेज या सपोर्ट स्टाफ के परिवार होते हैं और वे बाहरी असाइनमेंट पर जाने के तैयार नहीं होती। इस कारण महिला एथलीट्स को पुरुष कोचेज या प्रशासकों के साथ जाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। ऐसे में अगर कोई घटना होती है तो अपने करियर और परिवार के सम्मान के लिए एथलीट चुपचाप सब सहते हैं और ऐसे एक नहीं कई केसेस भी सामने आ चुके हैं। दो साल पहले तमिलनाडु कोच पी नागराजन पर सात लड़कियों ने यौन शोषण का आरोप लगाया था। पीड़ितों में से एक तेरह साल की थी। आरोप सामने आने के बाद नागराजन ने नींद की गोलियां खाकर आत्महत्या करने की कोशिश की थी, लेकिन वो बच गया और बाद में उसे आईपीसी और पोक्सो के एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया। पिछले साल स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने स्लोवेनिया की एक ट्रेनिंग यात्रा के दौरान एक महिला साइकिल चालक द्वारा अनुचित व्यवहार का आरोप लगाने के बाद chief cycling coach R K Sharma को बर्खास्त किया था। साइकिलिस्ट ने कहा कि कोच ने उसको एक होटल का कमरा साझा करने के लिए मजबूर किया था। लेकिन जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूं वो कुछ ऐसा है जिससे आपका पूरे सिस्टम से सवाल करने का मन करेगा। दरअसल चर्चित बॉक्सर और बृजभूषण के आरोपों की जांच करने वाली निगरानी समिति की प्रमुख मैरी कॉम को इस तरह के व्यवहार का सामना करना पड़ा था। यह किसी प्रशासक या कोच के हाथों नहीं हुआ, लेकिन कम डराने वाला भी नहीं था। मैरी कॉम ने कुछ साल पहले अपने बेटों के नाम एक पत्र लिखा था जिसमें उन्होंने इसका जिक्र किया था। मैरी कॉम ने उन पत्र में लिखा, चलो बलात्कार के बारे में बात करते हैं, महिलाओं के खिलाफ यौन अपराधों के बारे में बात करते हैं। आए दिन महिलाओं का पीछा किया जा रहा है, छेड़खानी की जा रही है और बलात्कार किया जा रहा है। तुम मेरे बेटे हो, केवल नौ साल के हो और सबसे छोटे केवल तीन साल के। लेकिन यही वह उम्र है जहां हमें खुद को सेंसिटिव बनाना चाहिए कि हम अपनी महिलाओं के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। उन्होंने आगे लिखा, मैं आपको बता दूं कि आपकी मां के साथ छेड़छाड़ की गई, पहले मणिपुर में और फिर जब वह दिल्ली और हरियाणा के हिसार में अपनी दोस्तों के साथ बाहर थी तब। मुझे पता है कि ये जानकर हैरानी होती है कि एक महिला जिसने जीवन पर संघर्ष करते हुए इतना कुछ अर्जित किया है, उसे भी इन सब चीजों का एहसास कराया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय खेलों की सफलताओं का जश्न मनाने में सबसे आगे रहे हैं और उन्होंने स्पोर्ट्स को आगे बढ़ाने के लिए कई तरह के प्रयास भी किए। उन्होंने राष्ट्र निर्माण के लिए खेल को एक उपकरण के रूप में उपयोग करने की अपनी इच्छा को छुपाया नहीं है और ये अच्छा भी है। लेकिन अब भारतीय खेलों के मूल में पनपने वाली इन बीमारियों पर भी ध्यान देने की जरूरत है, नहीं तो कल हमें ना तो कोई Sakshi Malik ओलंपिक पोडियम पर नजर आएगी, ना ही कोई मैरी कॉम रिंग में उतरती दिखेगी।